हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत नेपाल सीमा पर RSS की क्या है रणनीति। भारत में जब से CAA सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू हुआ है और NRC की बात शुरू हुआ है, तभी से लेके भारत के सभी राज्यों में और हर जिलों में इसको लेकर विरोध प्रदर्शन देखने को मिला है। इसके साथ साथ भारत और नेपाल सीमा पर भी कुछ ऐसे जो विरोधी गतिविधियाँ को देखने को मिला और कई लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इसको लेकर RSS एक नई सिस्टम बनाने वाली है, उसके लेकर कुछ कार्य करने वाली है। इसी को लेकर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। यह विरोध प्रदर्शन नेपाल भारत सीमा पर भी देखी गई है। इसको लेकर RSS या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ परिवार गंभीर है। इसके लेकर कुछ नया नियम कानून बनाने जा रही है, जिसके माध्यम से वहाँ के आसपास, नेपाल के आसपास जो बॉर्डर के ज़िले हैं, जो गांव हैं, वहाँ पे इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। आगे बात किया जाए कि RSS जो संस्था है उसकी क्या है रणनीति, क्या योजना बना रही है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि RSS के जो मेन इस समय हेड हैं या अध्यक्ष हैं वो आपके मोहन भागवत जी हैं। यहाँ पे आप बीच में देख सकते हैं, ये है RSS के इस समय प्रेजेंट टाइम में प्रमुख। इनका मेन उद्देश्य ये है कि सीमा के आसपास के गांव, नेपाल और भारत के जो सीमा है उसके आसपास के गांव-गांव जाकर RSS की टीम के लोग राष्ट्रवाद की अलग जगाएंगे। न्याय पंचायत स्तर पर शाखाएं खोलकर, जो RSS की शाखाएं हैं उसको खोलकर इनकी उप शाखाओं को गांव तक विस्तारित करने के कार्य योजना की तैयारी की जा रही है। हर न्याय पंचायत से हर न्याय पंचायत से दो दो युवक को चुनकर उसे पहले राष्ट्रीयता की ट्रेनिंग दी जाएगी। ये जो ट्रेनिंग होगी ये एक दो घंटे की नहीं, ये चार घंटे की ट्रेनिंग होगी। जैसे ही उनको ट्रेनिंग पूरा होगा, ट्रेनिंग के बाद ये सेवक गांव-गांव जाकर शाखाएं खोल, RSS की शाखाएं खोलकर वहाँ पे इस तरह से जो राष्ट्र विरोधी गतिविधियाँ उसको दूर करेंगे और सभी को बताएंगे कि क्या सही है या क्या गलत है। RSS का सबसे अधिक अगर बात किया जाए कि किस जिलों में फोकस रहेगा, तो जो सीमावर्ती जिले हैं जैसे बहराइच है, श्रावस्ती है, बलरामपुर, लखीमपुर खीरी, पीलीभीत के साथ साथ अन्य जिलों में भी RSS के शाखाओं का विस्तार किया जाएगा और इस पर सबसे अधिक कड़ी नज़र उन पे रखी जाएगी। क्यों ये किया जा रहा है? सबसे पहला पॉइंट इन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान के कराची के रहने वाले आईएसआई एजेंट मसरूर को नेपाल भारत सीमा पर राष्ट्र विरोधी हरकतों के कारण से गिरफ्तार किया गया। इसको लेकर इस प्रकार की जो घटनाएं होती हैं, इसके माध्यम से भारत और नेपाल के रिश्तों को लेकर रिश्तों में तनाव आ जाता है, जिसके कारण से ऐसा कदम उठाना चाहिए। बहुत पहले की बात किया जा रहा है, बहुत पहले ही उठा लेना चाहिए, लेकिन बहुत देर होने के बाद फिर भी ऐसा कदम उठाया जा रहा है जिसके माध्यम से भारत और नेपाल के जो रिश्तों में तनाव आया हुआ है उसको दूर किया जा सकेगा। नेपाल सरकार से भी बात, ये इन्होंने बताया कि RSS के प्रमुख ने यह भी बताया कि नेपाल सरकार से भी बात हो रही है। जो लोग दूसरे देशों से नेपाल के ना रह के, भारत के ना रह के वो नेपाल में रह रहे हैं, वो दूसरे देश से आके नेपाल में रहकर भारत और नेपाल के खिलाफ बोलते हैं या उनके ऊपर कुछ भी ऐसा इस तरह से देशद्रोह का मामला है, उनके ऊपर दोनों देश मिलकर कार्रवाई करेंगे। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ कि नेपाल सीमा पर राष्ट्रवाद की अलख जगाएंगे संघ, ये RSS संस्था है, ये ऐसा काम करेंगे। इसी प्रकार से जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।